मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय आज नारायणपुर जिले के कुम्हारपारा में आयोजित किसान मेला 2024 में शामिल हुए। उन्होंने दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम का विधिवत शुभारंभ किया। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने रामकृष्ण मिशन द्वारा संचालित नारायणपुर आश्रम में महाविद्यालय बनाने की घोषणा की। उन्होंने कहा कि इस महाविद्यालय का आदिवासी बाहुल्य नारायणपुर जिले के युवाओं, विशेष पिछड़ी जनजाति और अबूझमाड़िया बच्चों को लाभ मिलेगा। सीएम विष्णुदेव साय ने कहा कि पहले किसानों के पास अच्छी कृषि के लिए पैसों की दिक्कत थी। गांव के साहूकारों से किसान औने पौने ब्याज दर पर कर्ज लेने के लिए मजबूर थे। हमारी सरकार ने किसानों की इन दिक्कतों को दूर करने के लिए कृषि लोन देने की शुरुआत की है।
हमारा पहला आगमन आप लोगों के बीच में नारायणपुर में हुआ है और जब से नारायणपुर प्रवेश किए हैं अभूतपूर्व स्वागत हम लोगों का हुआ है। नगर में भी हमारे पार्टी के लोग, विभिन्न संस्था के लोग स्वागत किए हैं। यहाँ पर आश्रम में भी आए हैं तो आप लोगों ने आत्मीय स्वागत किया है, इसके लिए बहुत बहुत आप लोगों के आभारी हैं। और chattisgarh प्रदेश के मुख्यमंत्री के नाते आज के इस मेला में आप सभी लोगों का मैं हृदय से अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। आज का ये किसान मेला रामकृष्ण मिशन और सरकार मिलकर ये आयोजन किए हैं। बहुत सुंदर ये किसान मेला है। हमारे कृषि मंत्री जी एक एक चीज को बता रहे थे कि कितना बड़ा बड़ा यहाँ पर कद्दू, लौकी, पपीता हमारे किसानों ने प्रदर्शनी में रखा है। हम लोग तीनों मंत्री और संतवृंद सभी एक किनारे से दूसरे किनारे तक अवलोकन किए हैं। वास्तव में सभी किसानों को हम बहुत बहुत बधाई देते हैं, धन्यवाद देते हैं। बहुत अच्छा अपने फसलों को यहाँ पर प्रदर्शनी में रखे हैं। और आज हम इस आश्रम का बहुत धन्यवाद करना चाहेंगे। आज इस दूरस्थ अंचल में, आदिवासी अंचल में आज अगर इस क्षेत्र का विकास हुआ है, चाहे वो शिक्षा के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में या कृषि के क्षेत्र में या यहाँ के समाज के लोगों का चहुमुखी विकास हुआ है, तो उसमें बहुत बड़ा योगदान इस रामकृष्ण मिशन का है। इसलिए उनकी जितनी तारीफ की जाए कम है। मैं रामकृष्ण मिशन का नाम बहुत सुना था, तीन तीन बार प्रदेश का अध्यक्ष भी रहा, लेकिन यहां आने का अवसर नहीं मिला था। मेरी जानकारी में मैं पहली बार यहाँ पर आया हूं। वास्तव में बहुत अच्छा लगता है और यहाँ पर बसने का भी मन करता है। ऐसा ये सुंदर नारायणपुर जगह है। स्वामी व्याप्तानंद जी बता रहे थे कि यहाँ पर सिर्फ कृषि, शिक्षा, चिकित्सा ही नहीं, लेकिन और भी एक सौ इक्यासी आंगनबाड़ी केंद्र आसपास के गांव में खोले हैं। हर तरह का विकास की जिम्मेदारी इस संस्था ने लिया है। बहुत बहुत इसके आभारी हैं। और आज ये किसान मेला है। हमारा ये देश ही कृषि प्रधान देश है। भारत देश सत्तर से पचहत्तर प्रतिशत लोग कृषि पर आधारित हैं। आज इस देश का जो जीडीपी है उसमें भी बहुत बड़ा योगदान हमारे देश के अन्नदाता किसान भाइयों का है। और हमारा ये chattisgarh धान का कटोरा कहलाता है। और हमारी सरकार किसानों के लिए बहुत चिंता करती है। मैं बताना चाहूंगा कि श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी जब इस देश के प्रधानमंत्री थे, मेरा सौभाग्य था कि वो प्रधानमंत्री थे, उस समय भी मैं सांसद के रूप में काम करता था। तो आप सबको मालूम है कि पहले किसानों के पास अच्छा कृषि करने के लिए पूंजी नहीं होता था। हम लोग किसान लोग महाजन लोगों से पूंजी लेते थे और सवैया डेढ़ा उसका ब्याज साल के अंत में देते थे। लेकिन श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी ने किसानों की समस्या को दूर किया, किसान क्रेडिट कार्ड योजना शुरू करके। आज किसान क्रेडिट कार्ड में कम ब्याज में किसानों को उन्नत खेती करने के लिए आज लोन मिल रहा है। और chattisgarh में तो पंद्रह साल हम लोग सरकार में थे डॉक्टर रमन सिंह के नेतृत्व में, तो कोऑपरेटिव बैंक में जीरो परसेंट में केसीसी की व्यवस्था हुई थी। तो ये सब दर्शाता है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार किसानों के लिए कितनी चिंतित है। हमको मालूम है कि अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय ही फसल बीमा योजना को सरल किया गया। पहले खाली फसल बीमा का नाम सुनते थे, उसका लाभ किसानों को मिल नहीं पाता था। लेकिन उस समय फसल बीमा योजना को भी सरल किया गया। आज किसानों को फसल बीमा योजना का भी लाभ मिल रहा है। आज इस देश में नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री हुए, आज हम लोगों का सौभाग्य है 140 करोड़ भारतवासियों का कि ऐसा दूरदृष्टा प्रधानमंत्री मिले हैं जिनका ध्येय वाक्य है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास। आज सबको बराबर मानते हुए आज वो पूरे देश के विकास में लगे हुए हैं और आज हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री के कारण आज पूरे विश्व में भारत का डंका बज रहा है। ये सब आज ज्यादा समय नहीं है बताने का, आप सब लोगों को मालूम भी है। ये हम लोगों के लिए गौरव की बात है और किसानों के लिए भी उन्होंने चिंता किया है। पहली बार तो जो कृषि मंत्रालय होता था उसी का नाम बदलकर उन्होंने कृषक कल्याण।